बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब paper hacker में। और मैं Suraj raj आज की वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र, देखो अभी तो पेपर हुआ है BSc 2nd year वालों का पेपर हुआ है 2022 का, और आप पेपर होते ही तुरंत पेपर को हमारे WhatsApp नंबर 70373278 और 38, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर तुरंत आप 38 है, ठीक है, 38 लास्ट में 38 है, ओके। अ, देखो 70, देखो दोबारा से 70373278 और 38, ठीक है, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आप इस पर तुरंत पेपर को सेंड कर दिया करो फोटो खींचकर, ताकि मैं उसको रिव्यू कर सकूं। जैसे कि मेरे पास पेपर आया है, बॉटनी का फर्स्ट पेपर है, आप देख लो 33 नंबर का है सेकंड ईयर वालों का, और देखो 3 घंटे में सोल्यूशन करना था। मैंने जो आपसे 70% का वादा किया था, 2 दिन पहले पेपर लीक जो हुआ था वो कह सकते हैं, मैंने आपको 70% का जो वादा किया था वो मैंने पूरा किया या नहीं, इस वीडियो में देखेंगे, लास्ट तक वीडियो बने रहना। कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, ठीक है। और जो आपने वादा किया है मुझसे, हर छात्र को, हर टीचर को, जो भी आपके क्लास टीचर है कोई भी है, उनको बताने का कि paper hacker से सर, जो paper hacker सर पढ़ाया करें उनको बताया करो सर लास्ट टाइम में, ऐसा बोल दो, ठीक है। और उनसे कहो सर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बहुत अच्छा चैनल है, ऐसा करके बोलना है आपको, ठीक है। और जितने भी छात्र हैं, मैडम है आपकी, जो भी है, एनीवे कोई जो पढ़ाता है, सर है, मैम है, सबको बता दो, उनके, अ, जो ग्रुप है आपके कॉलेज ग्रुप है उनमें शेयर कर दो इस वीडियो को, क्योंकि हम 100% रियल चीज दिखाते हैं आपको जो सत्य है। मैंने आपको एमसीक्यू के लिए हमने आपको बताया था कि आप एमसीक्यू के लिए हमारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही साथ हम हमारे नोट्सों को भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब एमसीक्यू के लिए आपको क्या करना होगा, पहले तो एमसीक्यू के लिए हमारे वेबसाइट पर जाना होगा paperhacker.in, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, गूगल पर सर्च कर सकते हैं paperhacker.in, वहां से जाकर अपने क्लास के हिसाब से डाउनलोड कर पाएंगे। पहले देखो एमसीक्यू के आराम से पीडीएफ भी मिल जाएगी और साथ ही साथ नोट्स भी मिल जाएंगे। यहाँ कह रहा है कि कुल 5 प्रश्न करना, मतलब एमसीक्यू जो क्वेश्चन है वो 5 करना के उत्तर देना है, पांचों के पांच उत्तर देना है, और प्रत्येक इकाई का एक प्रश्न करना है, और प्रश्न क्रमांक 1 अनिवार्य है। कह रहा है प्रश्न क्रमांक 1 अनिवार्य है और प्रश्नों के खंडों को उत्तर, मतलब प्रश्न क्रमांक जो 1 है आप देख रहे हैं ये वाला प्रश्न है, इनको करना अनिवार्य है, क्योंकि ये ऑप्शन एमसीक्यू क्वेश्चन है जो 5 पूछे गए हैं। तो इन क्वेश्चनों के आंसर जिस जिसको पता है वो मुझे कमेंट सेक्शन में एक बार सभी क्वेश्चन के लिख दे जो सही राइट है, जो उसने देख रखा है, गूगल पे सर्च कर रखा है, ठीक है। और बाकी मैं जो भी मुझे पता होगा मैं आपको यहाँ क्लियर करके, मैंने इसको देखा नहीं है कुछ भी। अब यहाँ की बात करें नीचे वाले देखो डॉल फर्टिलाइजेशन बोला गया प्रोसेस ने, ठीक है, डिकवर्ड के बारे में किसने ये खोज की है, तो आप जान सकते हैं option number C is right होगा जिसने भी दिया है, ठीक है, नोएस्टन ने दिया था और बिल्कुल राइट है, option number C is right है, ठीक है इसका। और यहाँ बाकी आप इन क्वेश्चनों को देख लेना, मैं वो सत्य करना दिखाने वाला हूँ, 70% का मैंने जो वादा किया है वो पूरा करना, ठीक है। अब यहाँ ध्यान से देखिए, यहाँ पे एक बार इकाई नंबर 1 में पहुंच जाओ, हमें एक क्वेश्चन करना अनिवार्य है। तो देखो यहाँ दूसरा क्वेश्चन में दो को एक, एक तीसरा और च-, दूसरा और तीसरा क्वेश्चन दे रखा है एक यूनिट में। तो इकाई नंबर 1 में पहला देखो बेंथम और हुकल के प्रतिपादन, देखो यहाँ बोला कि बेंथम हुकल का वर्गीय क्लासिफिकेशन के बारे में पूरा क्वेश्चन फंसा है, इसके गुण और दोषों के बारे में आ गया। मैंने कहा जब एक क्वेश्चन पूछेगा तो शॉर्ट में और गुण दोष उसके बारे में साथ में मिला लेता है तो लॉन्ग क्वेश्चन बन जाता है।
समझ रहे हैं, तो वो लॉन्ग क्वेश्चन बन जाता है। तो आपका ये सात नंबर क्लियर हो जाता है। वहीं यदि आप ऊपर वाला ना करना हो, आपको याद ना हुआ हो आप, तो आप देखो ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट दिया, तीसरा वाली मालवेसी कुल क्या होता है, उनके पौधों के बारे में पूछा गया, उनका वर्णन करना है, उनके आर्थिक महत्व पूछ लिया मालवेसी कुल के, और चार पौधों के नाम पूछ लिए, बस ये पूछा गया है। तो आप ये भी कर सकते हैं। मेरे हिसाब से आप बेंथम उक्कल वाला पूरा करके आओगे और सात नंबर आपके यहाँ क्लियर हो जाते हैं। इकाई नंबर दूसरे में यदि हम जाते हैं तो इकाई नंबर दूसरे में देखो पादप, यहाँ बोला गया पादप हर्बेरियम के जो तकनीक है, टेक्नोलॉजी है, उनकी वास्तविक उद्योगों के बारे में। देखो यहाँ है बॉटनिकल गार्डन, आपसे देखो बॉटनिकल गार्डन यहाँ पूछ लिया। देखो मैंने कहा जब दो शॉर्ट एक साथ पूछ लेता है तो वो लॉन्ग बन जाता है, समझ रहे हैं ना मेरी बात को? हाँ, तो वही हुआ है। देखो उन्हें हर्बेरियम की टेक्नोलॉजी मतलब कि हर्बेरियम कैसे तैयार किए जाते हैं वो यहाँ पूछ लिया, तकनीकी क्या होती है, और साथ ही साथ एवं उसने लगा दिया और आपसे पूछ लिया बॉटनिकल गार्डन के महत्व, मतलब कहा चार से पांच बॉटनिकल गार्डन याद कर लेना, तो वो पूरा हो गया। तो सात नंबर ये पूरा हो जाते हैं, ठीक है। और यहाँ देखो पांचवें यदि क्वेश्चन की बात की जाए तो पांचवें क्वेश्चन से हमसे पहुंचे दो पौधों के वनस्पतिक नाम, उनके आर्थिक महत्व, मतलब इनमें से कोई दो पौधे आपको बताना है जिनका बॉटनिकल नाम पता हो और उनका उपयोग कैसे कहाँ किया जाता है। जैसे कि एपीसी पौधा कहाँ होता है, कानवालेसी कुल के बारे में, मतलब पौधों के बारे में एक कुल है, ठीक है, ये कुल है, ये सभी कुल के बारे में आपको बताना है। इन दो कुलों के दो पौधों, उनके दो पौधों के नाम लिखना है, वनस्पति नाम लिखना है और उनके आर्थिक महत्व लिखना है। मेरे हिसाब से आप ऊपर वाला करिए, ये क्वेश्चन नहीं करना है आपको, ठीक है, नहीं करना चाहिए था और ना करना है। उसके बाद में यदि हम बात करें यूनिट नंबर थ्री में, देखो चौदह नंबर पूरे हो चुके हैं, कोई दिक्कत किसी को मुझे बता दीजिए, दोनों पेपर क्वेश्चन फंस चुके हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ बोला गया है हमसे एक क्वेश्चन, देखो आसंगत द्वितीयक वृद्धि आपसे पूछ लिया। देखो यहाँ क्या सेकेंडरी ग्रोथ जो आ गया, देख सकते हैं पूरा क्वेश्चन वही फंसा है, ठीक है। उसमें के तो ड्रोसेना के जो तने में जो द्विसंगत वृद्धि होती है उसका चित्र सहित आपको संचित्र वर्णन करना है, मतलब कि आपको चित्र बनाकर वर्णन करना होगा। ये पूछा गया, पूरा क्वेश्चन फंसा है सात नंबर का। यदि आप ये ना करना चाहें तो आप कुछ नीचे कह रहा है संक्षिप्त में आपको टिप्पणी लिख सकते हैं, जैसे कि बात रंध को मैंने आपको इंपोर्टेंट दिया कि इसको याद करके जाना, परिड्रम को इंपोर्टेंट दिया था ये क्वेश्चन का, छाल को नहीं दिया था, ठीक है। ये दो क्वेश्चन मैंने आपको इंपोर्टेंट दिए थे जो आपको मैंने कहा कि ये शॉर्ट में आपसे पूछेगा, तो भाई पूछ लिया इसने। लेकिन मेरे हिसाब से आप ऊपर दो संगत वृद्धि के बारे में आप मैंने आपको बताया काफी इंपोर्टेंट है, पूछा जाता है हर साल, तो ये सात नंबर ये क्लियर हो जाते हैं, मतलब इक्कीस नंबर यहाँ पूरा पेपर फंस चुका है, देख सकते हैं। उसके बाद में हम नीचे जाते हैं, चौथी यूनिट को देख लेते हैं। चौथी यूनिट में बोला गया है, देखिए चौथी यूनिट बोला गया है कि आवृतजीवी धारी पौधों के भ्रमण कोश का विकास। देखो भ्रमण कोश का विकास पूरा आ गया भाई, देखो भ्रमण कोश का विकास कैसे हुआ उसका वितरण करिए, पूरा क्वेश्चन फंसा है। यदि आप ये क्वेश्चन ना करना चाहते हैं तो इसके अथवा में पहुंच जाइए। यहाँ कह रहा है इसमें भी आपको शॉर्ट नोट्स देना है, जैसे कि आप कह रहा है देखो शॉर्ट शॉर्ट नोट्स बताना, संक्षिप्त टिप्पणी, जैसे कि यहाँ बोला है क्रॉस परागण, ये मैंने आपको इंपॉर्टेंट नहीं दिया, लेकिन ये देखिए ये मैंने इंपॉर्टेंट दिया, दो इनिशिएशन, डबल फर्टिलाइजेशन किसे कहते हैं, भ्रमण पोष क्या होता है, ठीक है, अनिशन फलन ये नहीं दिया था, आसंग जनन ये दिया था, तो तीन यहां से फंसे हैं, तो आप चाहें तो इन तीनों को कर सकते हैं, ठीक है। तो या फिर मेरे हिसाब से आप ऊपर वाला कर सकते हैं भ्रमण कोश के विकास, जो भी आपको याद हो दोनों कर सकते हैं, या फिर यहाँ से आप कुछ नंबर मान सकते हैं कि पांच क्वेश्चन है, यदि सात के डिवाइड करें तो लगभग भाई आपके वन पॉइंट डेढ़ नंबर का भी क्वेश्चन नहीं फंस रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से तीन नंबर, साढ़े तीन नंबर, आपके चार नंबर मान लेते हैं यहाँ से, मतलब तीन नंबर क्रॉस कर रहा हूँ, यदि आप मान लेते हैं, मैं खुद उसको काट के बता रहा हूँ, तो कितने हो जाते हैं, इक्कीस और चार लगा सकते हैं, इक्कीस चार हो जाते हैं, पच्चीस नंबर आपके क्लियर हो चुके हैं। नीचे चलते हैं और शायद हो तो देख लेते हैं। तो ये आपके देखो पच्चीस नंबर आपके यहाँ क्लियर हुए, और जिसने भी एमसीक्यू क्वेश्चन करके आया होगा और हमारी पीडीएफ को जिसने भी डाउनलोड हुआ किया होगा, पीडीएफ को डाउनलोड करके पढ़ के गया होगा, तो वहां से तीन क्वेश्चन पक्के फंसेंगे। आप किसी भी, आप आगे पेपर जो होने वाला है उसके लिए पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में paper hacker dot in website पर मिल जाएगा। वेबसाइट को सर्च करिए गूगल पर paper hacker dot in, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टच करके देख लेना, वहां से डाउनलोड करना। तो पच्चीस और तीन हो जाता है अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर आए तो अट्ठाईस को गुणा करना है हमें सौ से और डिवाइड करना है तैंतीस से। हमारे सामने परसेंटेज निकल के आ जाएगी, तो अट्ठाईस सौ भाग कर देना तैंतीस से। मैं एक बार अपने फोन से इसको डिवाइड करके दिखाता हूँ कि कितने परसेंटेज जो फंसी है, जो मैंने आपसे वादा किया था सत्तर परसेंट प्लस दिलाने का दो दिन के लिए, वो क्या फंसी है या नहीं, वो चेक कर लेते हैं। तो आपको करना है अट्ठाईस सौ, ठीक है, अट्ठाईस सौ भाग करना है तैंतीस से, तो बेटा देखो यहाँ बड़ा चौरासी पॉइंट चौरासी पॉइंट एट फोर, मतलब आप कह सकते हैं कि आप 2022 के टॉपर बनने वाले हैं, 2022 के टॉपर बनने वाले हैं। इससे कोई मजाक नहीं है। चौरासी परसेंट फंसा है, आप खुद देख सकते हो। सत्तर परसेंट का जो वादा किया चौरासी परसेंट फंसा है पेपर में, देख लो, ठीक है, सेकेंड ईयर वालों। और बाकी हम थर्ड ईयर का जो पेपर हुआ है उसका रिव्यू कराने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आगे पेपर जो आ रहा है उसको देख के जाना है और वादा करना है मुझसे अभी इसी वक्त। सभी दोस्तों को शेयर करना है, दोस्तों को, टीचरों को, जितने भी हैं उन सबको बताओ कि सर Paper Hacker से पढ़ लो एक बार। उनसे टीचरों से कह दो कि सर वहीं से कराओ जो पढ़ाना है, ठीक है, वही सब क्वेश्चन आते हैं जो सर बताते हैं। तो ये वो चीज़ आपको पढ़ो ना जो पेपर में पूछा जा रहा है, फालतू काहे पढ़ रहे हो, ठीक है। और दोस्तों को शेयर कर देना ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you, bye bye.